दो स्वाटियों नमस्टा आम आप इसकी चैनल में सौरण है आप सभी का एक बार किना हम बनाने जा रहे हैं बाइफोकल चस्मा बाइफोकल में तो टिक की वाला है वो थाइप प्लस सवा एडिसन धाई CR-KT फाइबर लेंस लगना है CR-89 जिसको बोलते हैं केटी लगनाटिक की वाला तो उसको हम पूरा बनाने जा रहे हैं यह कैट आई फ्रेम है बहुत पुराना फ्रेम है इसमें दोनों लेंस लगने हैं राइट लिप पौवर सेम है नजदीक की भी दूर की तो कैसे हम इसकी मार्किंग करेंगे वो आपको बताएंगी कटिंग कैसे होगी और इसकी प्राफर प्रिटिंग कोरे बीडियों बने रहे हैं कि फटटा फटा फटाम करके दिखाते हैं पसंद आए तो लाइक से स्प्राइब जरूटे कि यह लेंस हो गया हम मार्किंग कैसे करेंगे आपको दिखा देते हैं जोस्तों हमने जो है राइट की डमी निकाला तो हम कैसे लगाएंगे आपको दिखाते हैं सबसे पहले राइट में आप मार्किंग कर लिए उसके तो हमाइट का टाल कर आपको मार्किंग करके हमने R लिए अब हमें राइट की डमी से कैसे करेंगे औरवी कभी गभी होता हम दिखाते हैं कभी अच्छे में इस चीज को चाहें इधर से रखना और चाहें से इसट tuh यह करवेचर में है लिंस इसको ऐसे कर देगी यह पोजीशन नहीं रखेंगे जैसे है इस तरह से फ्लैट मोड पर नहीं रखेंगे दो तरफ से गैपिंग यह इस तरह से देखिए आप लोग समझ पाराएं गया ऐसे अगर राइट की डमी है या लेट की है राइट की डमी कर है यहाँ पर फोड़ा जरूर आएगा लेकिन आपको उतना ध्यान रखना होगा कि महुत आसान हो जाता है बिना डमी के आप करेंगे तो छोटा बड़ा सीशा होने की चाहँ होता है तो हमने राइट की तो पलट के लेट की भी मार्किंग कर लिया यह दिखिए फास्ट क्लास कि राइट की डमी से लेट में मार्किंग कैसे करते हैं दिखो आइडिटी आपने देखा होगा एक्सिस थाना इसलिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आई आईए हम आपको कटिंग दिखाते हैं देख पा रहे हैं कि राइट की कटिंग होने जा रही है आपने देखा राइट की कटिंग फस्कलास हो चुकी है आपने देखा इसी तरह से हम लेट की कटिंग आपको करके देखाते हैं अब बाइट की अगर्णियों वह सुकी है और चलेंगे एजिंग की तरफ गिसाई कैसे करते हैं वही दिखाते हैं इसी तरह से देखाते हैं आपने आपने देखाते हैं आपने देखाते हैं आपने देखाते हैं आपने गिसाई अवलगे अगर्णियों अगर्णियों आपने खाल्ध देखाते हैं आपने रेखाते हैं सब्सक्राइट यार एक धूर वार के वार एक भी आप है के घप जढ़ा की आंगे बते हैं